Dubai में रंगे हाथों पकड़ाई एक्ट्रेस, तीन फिल्मों में दिखा चुकी हैं जलवा अपने काम का। परिवार के लोगों ने लगाए गंभीर आरोप, क्या है किस रैकेट का एंगल? कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। आइए जानते हैं इसके बारे में। बाटला हाउस, सड़क दो और थिंकिस्तान जैसी फिल्मों में नजर आने वाली एक्ट्रेस Krishan pereira को यूएई में गिरफ्तार कर लिया गया है। कृष्ण पर आरोप है कि वे ड्रग तस्करी के एक रैकेट में शामिल हैं। इसी आरोप में कृष्ण को हिरासत में लिया गया है। कृष्ण के परिजनों ने इसे एक साजिश बताया है, जिसमें परिजनों का कहना है कि इस पूरे मामले में उनकी बेटी को फंसाया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टर डांसर krishan pereira को करीब दो हफ्ते पहले यूएई के शारजाह शहर में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। दो हफ्ते से जेल में बंद हैं कृष्ण। तभी से ड्रग के मामले में कृष्ण सेंट्रल जेल में बंद हैं। हिंदुस्तान टाइम्स की एक खबर के मुताबिक कृष्ण को एयरपोर्ट पर ड्रग्स के साथ गिरफ्तार किया गया है। हालांकि कृष्ण के घर वालों ने इन खबरों से साफ इनकार किया है। कृष्ण के भाई केविन ने मामले को लेकर कहा, हम दो हफ्तों से काफी परेशान हैं। मेरी बहन बेकसूर है, उसे मिलकर फंसाया जा रहा है। परिजनों का कहना है कि जब से कृष्ण एयरपोर्ट पर उतरी है, उसी के बाद से ही बात बंद है। कृष्ण के भाई ने बताया कि हमें पुलिस ने बहत्तर घंटे बाद मामले की सूचना दी है। परिजनों ने रवि नाम के एक व्यक्ति पर भी कृष्ण को फंसाने का आरोप लगाया है, जिसमें परिजनों का कहना है कि रवि नाम के व्यक्ति ने उसे फंसाने की कोशिश की है। रवि ही कृष्ण की कास्टिंग और ऑडिशंस का ध्यान रखता है। कृष्ण के परिवार ने बताया कि हमने एक वकील ने बात की है, जो हमसे करीब तेरह लाख रुपए की फीस मांग रहा है। लोकल वकील से भी बात चल रही है। साथ ही हमें ये नहीं पता कि आधिकारिक तौर पर कोई फाइन तो नहीं देना पड़ेगा। हमें आधिकारिक तौर पर भी कोई खास मदद नहीं मिली है। हम परिवार के लोग अपनी समस्या से जूझ रहे हैं। साथ ही करीब दो हफ्ते से हमारी बेटी से बात नहीं हो पाई है। बता दें कि krishan pereira एक एक्ट्रेस और डांसर हैं। अब तक बॉलीवुड की तीन फिल्मों में एक्टिंग का जलवा बिखेर चुकी हैं। सोशल मीडिया पर krishan pereira बड़ी स्टार हैं और हजारों लोग फॉलो करते हैं।